लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
प्रदेश में कोरोना पॉजिटिव मरीजों के नए केस हर रोज बढ़ चढ़कर सामने आ रहे हैं। सूत्रों से मिल रही जानकारी के अनुसार प्रदेश में कोविड 19 के केस छिहत्तर सौ के पार हो गए हैं। वहीं मरने वालों की संख्या भी एक सौ पैंसठ से ज्यादा पर पहुंच गई है। हालांकि सरकार इस पर काबू पाने के लिए प्रयासरत नजर आ रही है। बहरहाल बता दें कि कोरोना के कारण जारी लॉकडाउन के बीच अब प्रदेश की गहलोत सरकार लॉकडाउन का दायरा बढ़ाते हुए नजर आ रही है, ताकि वापस से बिगड़ी हुई अर्थव्यवस्था को वापस पटरी पर लाया जा सके। इसी बीच प्रदेशवासियों के लिए एक और बड़ी खबर आ रही है। सूत्रों से मिल रही जानकारी के अनुसार एक जून को प्रदेश के सबसे बड़े अस्पताल सवाई मानसिंह चिकित्सालय में बड़ा बदलाव होने जा रहा है। बता दें कि कोरोना संकट के बीच अब एक बार फिर से करीब तीन महीने बाद सवाई मानसिंह अस्पताल को फिर से सामान्य मरीजों यानी नॉन कोविड मरीजों के लिए शुरू करने की कवायद शुरू हो चुकी है। सूत्रों से मिल रही जानकारी के अनुसार चिकित्सा मंत्री डॉक्टर रघु शर्मा के निर्देश के बाद अस्पताल अधीक्षक ने कोरोना की गाइडलाइन की पालना करते हुए अस्पताल को नॉन कोविड मरीजों के लिए शुरू करने के लिए बड़ी तेजी के साथ काम करना शुरू कर दिया है। बता दें कि इसके लिए सरकार नई गाइडलाइन जारी करेगी। गौरतलब है कि इससे पहले प्रदेश का जयपुरिया अस्पताल कोविड नाइन्टीन फ्री किया गया था।